सर्दियों का मौसम आते ही आपको भी सर्दी, खांसी, जुकाम, बलगम जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो welcome guys, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे चैनल में। तो आज लेके आए हैं ऐसी होम remedy जो आपकी इन सारी समस्याओं को बिल्कुल ही ख़त्म कर देगी। बच्चे हों, बड़े हों, बुजुर्ग हों, ये सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। सभी प्रकार की दवाइयाँ यूज़ करने के बाद भी कोई भी असर नहीं हो रहा है तो यह नुस्खा आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। इसका अगर आप नियमित रूप से सेवन करते हैं तो आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो, सर्दी हो, सीने में जमाव हो गया हो, बलगम की समस्या हो, तो ये बिल्कुल ही दूर हो जाएगी अगर इसका आप नियमित रूप से सेवन करते हैं। तो गाइज इसको आप बिल्कुल एक एक स्टेप को ज़रूर फॉलो करिए प्रॉपर। इसका अगर आप सेवन करते हैं, इसको प्रॉपरली बनाते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो चलिए इसको गाइस बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए हमने लिए हैं कुछ इंग्रेडिएंट। तो चलिए गाइस देखते हैं कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत हमें पड़ेगी। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें ली हैं। 4 काली मिर्च लेनी है आपको, 4-5 तुलसी के पत्ते, 2 लौंगे, छोटे अदरक के टुकड़े और आधा नींबू। सारा नींबू नहीं डालेंगे, थोड़ा यूज़ करेंगे। और यहाँ पे लिया है हनी जो हम लास्ट में ऐड करेंगे। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो यहाँ पे लिया है बर्तन और बर्तन में ऐड करेंगे 1 कप पानी। पानी एक ही कप लेनी है, सारी चीज़ों की क्वांटिटी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अब ऐड करेंगे हम सारी चीज़ें। तो सबसे पहले हम ऐड करेंगे यहाँ पे तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते बहुत नेचुरल होते हैं जो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। अदरक ऐड करेंगे, बाकी काली मिर्च और लौंग ऐड कर दें। ये सारी चीज़ें आपकी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो गाइस यहाँ पे हल्का हल्का हम बॉयल होने देंगे। अभी हमने इसमें नींबू ऐड नहीं किया है। जब ये हल्का बॉयल हो जाएगा तो हम नींबू ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा बॉयल होना शुरू हो गया है। अब हम ऐड करेंगे यहाँ पे नींबू। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सिर्फ आधा चम्मच ही नींबू ऐड किया है। तो आपको भी सिर्फ आधा चम्मच ही 1 कप के अकॉर्डिंग ऐड करना है और इसको बॉयल होने देंगे। तो गाइस अब बॉयल होने देना है तब तक जब तक इसका पानी आधा नहीं रह जाता है। आप मीडियम फ्लेम के इसको बॉयल होने दीजिए। तो हल्का हल्का ये बॉयल होगा।
तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। जो हमारा पानी है वो भी आधा रह गया। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको हल्का ठंडा होने देंगे। तो आप देख सकते हैं पानी बहुत ही थोड़ा रह गया, तो ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है।
छान लेंगे। तो हमने लिए एक बाउल और छलनी की हेल्प से जितना भी हमारा जो वाटर है वो हम इसमें छान लेंगे। तो यहाँ पे हमें वाटर मिल गया है। ये 5 से 6 चम्मच हमारा वाटर हमको मिल गया है। यह हल्का हल्का गर्म है, हमें यूज़ करना है बिल्कुल गुनगुना। तो गाइस आप देख सकते हैं इस तरीके इसका कलर आया है और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। गाइस इसको अगर आप यूज़ करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप किसी बड़े को दे रहे हैं तो आप इसका सेवन आधा ग्लास करिए, यानी आपको आधा ग्लास उसको बना के देना है। अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो आप अगर छोटा बच्चा है 6 महीने तक का तो आप उसको सिर्फ 2 ही चम्मच दीजिए। अगर 6 महीने से बड़ा है तो आप उसको 4 चम्मच दे सकते हैं। तो गाइस अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे 1 चम्मच हनी। तो गाइस एक बात बहुत ध्यान रखनी है कि आपको हनी ऐड करके ही देना है, क्योंकि हनी इन सारी चीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा कॉम्बिनेशन बनाती है, जिससे क्या होता है एक प्रॉपर जो ड्रिंक है बन के रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे और क्या करेंगे, हल्का गुनगुना करके इसका सेवन करेंगे। यानी आपको जब इसको यूज़ करना है तो हल्का गुनगुना ही यूज़ करना है। बच्चों को दे रहे हैं तो भी उनको भी हल्का गुनगुना दीजिए। आप इसको गाइस क्या करेंगे, सुबह और शाम में 2 टाइम यूज़ करेंगे। अगर आपका सुबह शाम में 2 टाइम यूज़ करते हैं तो आपको ये बहुत ही फ़ायदेमंद हो, यानी बच्चों को आपको 2 टाइम देना है। अगर बड़े और बुजुर्ग को दे रहे हैं तो इसका सेवन आप दिन में 3 बार कर सकते हैं, अगर बहुत ही ज़्यादा सर्दी खांसी जुकाम बलगम की समस्या हो रही है। तो गाइस इसको आप ट्राई करिए। बॉक्स में ज़रूर बताइए कि इसका सेवन करने से आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा हुआ। और कोई भी अगर health से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, स्किन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे ज़रूर क्वेश्चन करिए, मैं उसके लिए ज़रूर आंसर करूँगी। इसको आप ट्राई करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। किसी को भी प्रॉब्लम है अगर सर्दी खांसी जुकाम की, बच्चे को, बड़ों को, बुजुर्ग को, तो आप उसको दीजिए, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। मेडिसिन से अगर आराम नहीं मिल रहा है तो ये घरेलू उपचार उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। इसको आप उन लोगों में शेयर करिए जिनको बहुत पुरानी खांसी है, बहुत बलगम की समस्या हो रही है, सर्दी जिनकी कभी ठीक नहीं होती है, इनके सेवन से उनकी जो ये प्रॉब्लम है बिल्कुल दूर हो जाएगी। ये बहुत ही सदियों पुराना नुस्खा है जो बहुत से लोग ट्राई करते हैं और उनको इसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। आपको भी इसका फ़ायदा ज़रूर से ज़्यादा ही होने वाला है। इसको आप बनाइए और अगर आपको कोई भी चीज़ इसमें स्टेप नहीं समझ में आया हो तो आप क्वेश्चन करके उसको पूछ सकते हैं। तो गाइस बच्चों को, बड़ों को आप दीजिए, ये बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। आपके बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम बिल्कुल इससे दूर हो जाएगी। तो गाइस रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और साथ में बने रहें। धन्यवाद।